हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ वीवो और रियलमी की तरफ से दो बहुत ही कमाल के स्मार्टफोन्स। एक है वीवो का T one five G जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है दोस्तों, ये आपको मिलता है सत्रह हज़ार का, और दूसरी तरफ है रियलमी का लेटेस्ट Realme ten, ये भी आपको मिलता है दोस्तों सत्रह हज़ार का। तो दोनों का प्राइस जो है सेम है। आपको जो एक सौ अट्ठाईस जी बी वाले वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं दोनों के, वो आपको सत्रह हज़ार के मिलते हैं। हालांकि Realme ten आपको और भी सस्ता भी मिल जाता है चौदह हज़ार का, फोर्टीन थाउजेंड का, जिसके अंदर आपको चार जी बी रैम चौंसठ जी बी स्टोरेज मिलती है। बाकी दोस्तों ये मेरे पास महंगा वाला वेरिएंट है। चलिए देखते हैं दोस्तों, अगर आप खर्च करते हैं सत्रह हज़ार तो वीवो के T one five G के साथ क्या क्या दिया गया है। तो अनबॉक्स करते ही आप तो सबसे पहले तो आपको यूज़र मैनुअल और एक कवर मिल जाता है। इसके बाद मिल जाता है फ़ोन एक रैपर के अंदर टाइप सी केबल दी गई है और केबल की जो क्वालिटी है दोस्तों वो आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। इसके साथ लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये वाइट कलर में चार्जर, जो कि एक दोस्तों एटीन what का चार्जर है। तो चार्जर आपको फास्ट दिया गया है, बाकी अट्ठारह वॉट का है। अगर और ज़्यादा बढ़िया होता तो काफ़ी अच्छा रहता। अब ये सारा सामान तो दोस्तों आपको मिलता है वीवो के T one five G के साथ सत्रह हज़ार में। चलिए देखते हैं दोस्तों, अगर आप खर्च करते हैं इतना ही पैसा Realme ten पर तो उसके साथ आपको क्या क्या दिया गया है, दोनों के अंदर फ़र्क कितना है, किसके साथ बॉक्स के कंटेंट ज़्यादा अच्छे हैं। तो अनबॉक्स करते हैं दोस्तों Realme ten के साथ आपको सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिल जाता है उसी तरीके से, जिसमें SIM ejector tool, user manual और एक कवर दिया गया है। इसके साथ भी कवर की क्वालिटी इसकी और ज़्यादा बेटर है, थोड़ा पीला नहीं पड़ेगा एकदम। इसके बाद फ़ोन मिल जाता है रैपर के अंदर, टाइप सी केबल दी गई है और केबल की क्वालिटी आपको Realme ten के साथ भी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये वाइट कलर में चार्जर, बिल्ड क्वालिटी इसकी भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है। बाकी इसके साथ आपको दिया गया है थर्टी थ्री what का चार्जर। तो दोस्तों इसके साथ आपको मिल जाता है तैंतीस वॉट का, तो चार्जर इसके साथ आपको और ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। और हालांकि इसका जो प्राइस है ना दोस्तों वो बिल्कुल सेम ही है Vivo T one five G की तरह। तो इस चीज़ में तो ज़्यादा बढ़िया दोस्तों Realme ten. अगर आप Realme ten चौदह हज़ार में भी खरीदेंगे तो भी यही चार्जर मिलता है। तो इस चीज़ में तो दोस्तों ज़्यादा अच्छा Realme ten ही है, क्योंकि कम रेट में आपको ज़्यादा बढ़िया कंटेंट्स मिल जाते हैं वीवो के T one five G के कंपेरिजन में। बात करें दोस्तों डिज़ाइन के बारे में तो Realme ten का डिज़ाइन दोस्तों आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड पर बहुत ज़्यादा ग्लॉसी है। Vivo T one five G का ब्लू कलर आप देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। हालांकि इन दोनों में जो कैमरे का डिज़ाइन है दोस्तों वो आपको Realme ten के अंदर ज़्यादा अच्छा मिलता है। इसके अंदर आपको स्पार्कल्स इफेक्ट और ज़्यादा बढ़िया दिया गया है, चमकीले टाइप के देखने को मिलती है बहुत ज़्यादा। Vivo T one five G का भी कलर बहुत अच्छा है दोस्तों, ये लेफ्ट साइड पर आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है ब्लू कलर, और उसी के साथ जो है दोस्तों और दूसरे कलर्स के भी इफेक्ट हैं। लेकिन Realme ten का डिज़ाइन जो है और ज़्यादा लेटेस्ट है, कैमरे का डिज़ाइन ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, थोड़ा सिंपल क्लासिक। इसी के साथ दोस्तों लाइट की रिफ्लेक्शन भी इसके बैक पैनल पे बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रही है। कुछ इस तरीके से पैटर्न देखने को मिलता है जब आप इसको लाइट में कुछ इस तरीके से मूव करते हैं। तो डिज़ाइन में मुझे ज़्यादा बढ़िया लगा दोस्तों Realme ten, इसका डिज़ाइन ज़्यादा बढ़िया। बाकी आपको किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
बात करें अब दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो वीवो के अंदर आपको दोस्तों डिस्प्ले दी गई है साढ़े छः इंच की और Realme ten के अंदर भी आपको साढ़े छः इंच के आसपास डिस्प्ले मिल जाती है। हल्का सा बड़ा साइज़ है दोस्तों Vivo T one five G के अंदर, इसमें आपको डिस्प्ले और ज़्यादा बड़ी दी गई है, लेकिन जो क्वालिटी है ना उसका बहुत बड़ा फ़र्क है। वीवो के अंदर आपको I P S display मिलती है, लेकिन Realme ten के अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है। तो ये चीज़ इसके अंदर आपको और ज़्यादा बढ़िया दी गई है। अब डिस्प्ले के अंदर क्वालिटी में कितना फ़र्क है मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। बाकी इन दोनों फ़ोन्स में जो आपको यूज़र इंटरफेस मिलता है कुछ इस तरीके से दिया गया है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी ऐप्स मिल जाती हैं। अब ये तो दोस्तों आपकी पसंद के ऊपर मैटर करता है कि आपको Realme के फ़ोन चलाने में ज़्यादा अच्छे लगते हैं या फिर Vivo के। बाकी मुझे पर्सनली दोनों ही काफ़ी सही लगे। आपको दोनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगता है ये तो आपकी पसंद के ऊपर ही मैटर करता है। लेकिन इन दोनों फ़ोन्स में एक चीज़ का फ़र्क है, Realme ten के अंदर आपको डिस्प्ले में नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है तो चलाने में ये स्मूथ लगता है, लेकिन Vivo के अंदर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है तो ये चलाने में और भी ज़्यादा स्मूथ लगता है। एक्सपीरियंस आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगा वीवो के अंदर। जैसे आपको गेम वगैरह खेलने हैं तो स्मूथनेस जो है वो दोस्तों आपको ज़्यादा बढ़िया वीवो के अंदर ही देखने को मिलेगी। इसी के साथ दोस्तों गेमिंग में जो आपको स्पीड मिलती है, परफॉर्मेंस मिलती है, हैंग कौन सा ज़्यादा होगा उसकी भी बात करेंगे अभी। अब मैं आपको डिस्प्ले की क्वालिटी दोनों की बिल्कुल करीब से दिखा देता हूँ, बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। तो दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको वीवो में नॉच वाला डिज़ाइन दिया गया है और Realme ten के अंदर दोस्तों आपको पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन मिल जाता है। तो Realme ten के अंदर आपको डिस्प्ले में ही कैमरा दिया गया है लेफ्ट साइड पर, और डिस्प्ले की क्वालिटी में ब्राइटनेस में आप फ़र्क देख सकते हैं दोस्तों। Realme ten के अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है वीवो से। हालांकि Vivo T one five G के अंदर भी काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की डिस्प्ले, ऐसा नहीं इसमें कोई दिक्कत है, लेकिन दोनों में से एक ही चूज़ करना हो दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर तो Realme ten ज़्यादा अच्छा है। बाकी अगर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट चाहिए तो वीवो ज़्यादा बढ़िया है इस चीज़ को लेकर, लेकिन क्वालिटी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीवो में सिम की ट्रे ऊपर की तरफ दी गई है, Realme ten में लेफ्ट साइड पर है। नीचे की साइड से आप देखेंगे दोनों के अंदर आपको हेडफोन जैक मिल जाता है, ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोस्तों दोनों में साइड में ही दिया गया है पावर के बटन के अंदर, और वॉल्यूम के बटन्स भी इस तरफ ही हैं राइट साइड पर। ऊपर की साइड से आप देखेंगे नॉइज़ कैंसिलेशन माइक दिया गया है। अब दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको एंड्रॉयड का ट्वेल्व वर्जन मिलता है, थर्टीन वर्जन किसी में भी नहीं दिया गया। उम्मीद करते हैं अपडेट आपको जल्दी देखने को मिल जाए। बाकी इस चीज़ को लेकर जो है दोनों ही फ़ोन्स बिल्कुल एक जैसे हैं, दोनों में बारह बजा सकते हैं आप, तेरह तो किसी में भी नहीं बजा सकते, तो ये चीज़ आपको दोनों में सेम ही मिलती है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो दोनों के अंदर आपको बैटरी भी पाँच हज़ार एम एच की दी गई है। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको आराम से मिल जाएगा, और भी थोड़ा बेटर मिल जाएगा Realme ten के अंदर। अगर आप इसको सिक्सटी हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट पे यूज़ करेंगे तो और ज़्यादा बेटर बैटरी बैकअप मिल जाएगा दोस्तों, क्योंकि डिस्प्ले की क्वालिटी इसमें ज़्यादा अच्छी दी गई है, बैटरी कम कंज्यूम करती है। अब वीवो के अंदर दोस्तों आपको Snapdragon six ninety five processor दिया गया है और Realme ten के अंदर आपको मिल जाता है MediaTek का जी नाइन्टी नाइन। अब दोस्तों अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, जैसे आपको परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा बढ़िया चाहिए, तो Vivo T one five G भी वैसे काफ़ी बढ़िया फ़ोन है दोस्तों परफॉर्मेंस को लेकर, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी है, लेकिन Realme ten के अंदर आपको प्रोसेसर और ज़्यादा बेटर मिल जाता है। अब दोस्तों मैंने दोनों को एक साथ रीस्टार्ट किया, आप देखिए Realme ten जो है ये पहले ऑन हो चुका है, तो ये चीज़ आपको ज़्यादा बढ़िया देखने को मिल जाती है। स्पीड को लेकर ये ज़्यादा फास्ट है और अभी भी जो है वीवो के अंदर एप्लीकेशंस लोड नहीं हुई, तो टाइम गैप आप देख सकते हैं दोनों के अंदर काफ़ी ज़्यादा रहा। Realme ten जो है ज़्यादा फास्टली वर्क कर रहा है तो इस चीज़ का फ़र्क आपको देखने को मिल जाता है, आप क्लियरली देख सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों कुछ एप्लीकेशंस भी मैं दोनों के अंदर ओपन करके दिखाता हूँ एक साथ, और देखते हैं किसके अंदर जो है एप्लीकेशंस पहले जल्दी ओपन हो जाती हैं। तो सबसे पहले मैं ओपन कर लेता हूँ दोस्तों दोनों फ़ोन्स के अंदर डायलर को। तो जैसे मैंने डायलर ओपन किया, पहले ओपन हो गया Realme ten में, काफ़ी बड़ा फ़र्क था टाइम का। इसी के साथ दोस्तों नेक्स्ट एप्लीकेशन मैसेजेस ओपन करते हैं, ये भी Realme ten में ओपन हुई। गूगल क्रोम ओपन कर लेते हैं, ये भी। तो मतलब क्लियर विनर है Realme ten speed को लेकर। इसी के साथ दोस्तों बैक साइड पर इन दोनों फ़ोन्स में आपको दो कैमरे दिए गए हैं। अब नंबर से फ़र्क नहीं मिलता, पचास मेगापिक्सल्स हैं या फिर दोस्तों अड़तालीस। अब देखते हैं क्वालिटी इसके अंदर आपको किसमें ज़्यादा बढ़िया मिलती है। तो वैसे दोस्तों फोटोज़ को लेकर वीवो का T one five G भी बहुत ज़्यादा बढ़िया है, Realme ten भी अच्छा है, लेकिन मुझे थोड़ा सा ज़्यादा बेटर लगा दोस्तों Vivo T one five G कैमरे को लेकर। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर थोड़ी और अच्छी मिल जाती है, जैसे ब्यूटिफिकेशन टाइप की थोड़ी देखने को मिलती है फोटोज़ के अंदर, कलर्स वगैरह बढ़िया हो जाते हैं, तो ये चीज़ का आपको फ़र्क मिलता है वीवो के कैमरे के अंदर, आपको ये चीज़ तो मिलती है, तो वो चीज़ इसमें ज़्यादा बढ़िया है। अब बात करें दोस्तों रैम और स्टोरेज को लेकर, देखिए Vivo T one five G जो है दोस्तों ये आपको मिलता है एक तो सोलह हज़ार का चार जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ, और सत्रह हज़ार का भी आपको मिल जाता है छः जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ। एक हज़ार का ही रेट में फ़र्क है, तो सत्रह हज़ार में आपको छः जी बी रैम मिल जाती है, दो जी बी रैम ज़्यादा मिल जाती है, तो ये चीज़ का फ़र्क है इसके अंदर। तो ये वेरिएंट ज़्यादा बढ़िया है, सत्रह हज़ार में छः जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस G B storage. Realme ten आपको दो वेरिएंट्स में मिलता है दोस्तों। चौदह हज़ार में अगर आप इसको ख़रीद लेते हैं तो इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस, डिस्प्ले की क्वालिटी, इसी के साथ दोस्तों स्पीड काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, डिस्प्ले का डिज़ाइन बढ़िया है, बैटरी चार्जर भी अच्छा दिया गया है, डिज़ाइन भी बैक साइड से बढ़िया है। चौदह हज़ार में ये सारी खूबी इसके अंदर आपको मिल जाएंगी। बाकी इसके अंदर आपको चार जी बी रैम के साथ चौंसठ जी बी स्टोरेज मिलेगी दोस्तों चौदह हज़ार में Realme ten में। लेकिन अगर आप इसको जो है सत्रह हज़ार में ख़रीदते हैं दोस्तों तो आपको आठ जी बी रैम मिल जाएगी, दो जी बी और ज़्यादा वीवो से, और स्टोरेज आपको वीवो के बराबर मिल जाएगी। और एक और चीज़ का दोनों में फ़र्क ये है दोस्तों, Vivo T one five G जो दोस्तों ये है एक five G phone, Realme ten एक फोर जी फ़ोन है। तो इन दोनों चीज़ों में जो है दोनों में आपको फ़र्क मिलता है। अगर आपको दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी बढ़िया, परफॉर्मेंस, इसी के साथ अच्छी बैटरी, चार्जर, और दोस्तों आपको फोर जी फ़ोन चाहिए, बजट आपका थोड़ा कम है, तो चौदह हज़ार में आपको ये Features वैसे Realme ten में चार जी बी रैम चौंसठ जी बी स्टोरेज के साथ चौदह हज़ार में मिल जाएंगे, आप इसको ख़रीद लीजिएगा। बजट ज़्यादा है, आपको यही Features चाहिए तो आप आठ एक सौ अट्ठाईस से ले सकते हैं इसका सत्रह हज़ार में। बाकी दोस्तों अगर आपको फाइव जी फ़ोन खरीदना है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट चाहिए, तो दोस्तों आप Vivo T one five G खरीद सकते हैं। इसके अंदर आपको कैमरा ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। ये चीज़ें इसके अंदर तीन चीज़ें ज़्यादा बढ़िया है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट, बढ़िया कैमरा और फाइव जी का सपोर्ट। तो अगर आपको ये खूबियाँ चाहिए तो सत्रह हज़ार में Vivo T one five G, इसके साथ दोस्तों बढ़िया डिज़ाइन, बढ़िया डिस्प्ले की क्वालिटी, अच्छी बैटरी, चार्जर और बढ़िया स्पीड फ़ोन के अंदर, तो दोस्तों ये चीज़ आपको Realme ten में अच्छी मिलती हैं, चाहे आप चौदह हज़ार में ले लें या फिर सत्रह हज़ार में। अब आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स बहुत ज़्यादा बढ़िया लगे। Vivo T one five G भी बहुत पॉपुलर है, इस वजह से पसंद आया। Realme ten quality में काफ़ी अच्छा है, इस वजह से ये भी आप ज़रूर बताइएगा नीचे कमेंट करके। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब आपने नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर करिएगा Whatsapp और फेसबुक पर। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।